बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम मॉर्निंग बिकम्स इलेक्ट्रा के फर्स्ट पार्ट होम कमिंग की समरी करेंगे। Students, as I have already told you that this play consists of three parts. ये एक ट्रायोलॉजी है, इसके तीन पार्ट्स हैं और ये ये जो स्टोरी है मॉर्निंग बिकम्स इलेक्ट्रा की, ये एस्काइलस की ट्रायोलॉजी ओरेस्टिया पे बेस करती है ओरेस्टिया की रीटेलिंग है। और ये ओरेस्टिया जो ट्रायोलॉजी है स्टूडेंट्स, ये Greek myth house of Atreus पर बेस करती है। ये हम पहले वाले लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं। स्टूडेंट्स, ये क्यों यूजीन ओनील ने ग्रीक प्ले को क्यों रीटेल किया? क्योंकि स्टूडेंट्स, जब यूजीन ने ये प्ले लिखा तो उस वक़्त ये ट्रेडिशन चली हुई थी कि जो ग्रीक जो उस वक़्त के प्ले राइट्स थे वो ग्रीक को मॉडर्न वे में प्रेजेंट करने लग गए थे। ठीक है, ग्रीक प्लेस को मॉडर्न वे में प्रेजेंट करने लग गए थे और इस प्ले में कहानी वैसी ही है, बैकग्राउंड भी वही है, थीम्स भी ओरेस्टिया वाले ही हैं, मगर मॉडर्न टाइम्स के अकॉर्डिंग ओनील ने इसे मॉडर्न पर्सपेक्टिव से बयान किया है, थोड़ी बहुत चेंजेस के साथ। मसलन वो इसमें कुछ साइकोलॉजिकल एलिमेंट्स ले आया है, जैसे Electra complex and Oedipus complex वगैरह। तो स्टूडेंट्स, हम होम कमिंग की समरी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इसके मेन कैरेक्टर्स जो हैं उसको डिस्कस कर लेते हैं। Students, brigadier general Ezra Menon, ये इसका बड़ा अहम कैरेक्टर है इस प्ले का। स्टूडेंट्स, ये एब मेनन का बेटा है, डेविड का भाई है और क्रिस्टीन का ये हस्बैंड है। क्रिस्टीन जो बज़ात ख़ुद इस प्ले की बहुत यू कैन से कि इम्पोर्टेंट इसका कैरेक्टर रोल प्ले करती है इसमें। और ये लेविनिया और ओरिन का बाप है, बहुत हैंडसम है। और इसके अलावा स्टूडेंट्स, ये ये कि इसका जो रिलेशनशिप है अपने बेटे के साथ थोड़ा प्रॉब्लम प्रॉब्लमेटिक है और अपनी बेटी के साथ ये बहुत क्लोज़ है और अपनी बीवी के साथ ये अच्छे रिलेशंस कायम करना चाहता है after returning from the war. उसके बाद स्टूडेंट्स क्रिस्टीन मैनन है। क्रिस्टीन मैनन एजरा मैनन की बीवी है, लेविनिया और ओरेन की माँ है। ये बहुत खूबसूरत औरत है, लेकिन ये एजरा मैनन के वॉर पे जाने के बाद एक और शख्स एडम ब्रांड के साथ अफेयर इसका स्टार्ट हो जाता है। और ये कि स्टूडेंट्स, ये अपने बेटे से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती है, यू कैन से कि अनहेल्दी अफेक्शन है इसका अपने बेटे के साथ, और बेटी के साथ इसको मोहब्बत नहीं है, बेटी से ये नफ़रत करती है। लेविनिया मैनन है, लेविनिया एजरा और क्रिस्टीन की बेटी है और इनकी बहन है। और स्टूडेंट्स, ये कि ये भी अपने बाप से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती है और अपनी माँ से ये बिल्कुल भी मोहब्बत नहीं करती है। यहाँ पे हम लोग स्टूडेंट्स इस कैरेक्टर में हम इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स देखते हैं और ख़ास तौर पे ये अपनी माँ से उस वक्त ज़्यादा नफ़रत करने लग जाती है जब उसे ये पता चलता है कि ये मेरे बाप की कातिल है। और उसके बाद ऑरेन मैनन, स्टूडेंट्स, ये एजरा और क्रिस्टीन का बेटा है और लेविनिया का भाई है और ये भी अपनी माँ से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है जबकि अपने बाप से नफ़रत करता है। यहाँ पे इस कैरेक्टर में स्टूडेंट्स हमें एडिपस कॉम्प्लेक्स नज़र आता है। कैप्टन एडम ब्रांड, ये क्लिपर शिप का कैप्टन है, काफ़ी हैंडसम और रॉगिश मैन है। और स्टूडेंट्स ये कि ये डेविड मैनन और एक फ्रेंच नर्स मैरी ब्रेंटोम का बेटा है। और चूँकि इसकी माँ मैरी ब्रेंटोम के साथ मैनन फैमिली ने अच्छा सलूक नहीं किया था, इस वजह से ये मैनन फैमिली से काफ़ी नफ़रत करता है। पीटर है स्टूडेंट्स, ये ऑरेन का भाई है, सॉरी ऑरेन का फ्रेंड है और हेज़ल का भाई है और पीटर जो है वो लेविनिया से मोहब्बत करता है। हेज़ल है पीटर की बहन है और ये ऑरेन से मोहब्बत करती है। सेथ बेकविथ, ये बड़ा ट्रस्ट ट्रस्टवर्दी जो सर्वेंट है इस मैनन फैमिली का और बहुत लॉयल है मैनन फैमिली के साथ, ख़ास तौर पे लेविनिया के साथ, और उसकी काफ़ी हेल्प करता है जब भी वो उसे हेल्प के लिए रिक्वेस्ट करती है। मैरी ब्रेंटोम, ये स्टूडेंट्स एक फ्रेंच कैनक नर्स है, फ्रेंच कैनेडियन नर्स है, जो एब मैनन, जो कि इस एजरा मैनन और एजरा मैनन का बाप था, ठीक है, ऑरेन और लेविनिया का ग्रैंडफादर, उसकी नर्सिंग के लिए वहाँ पे इनके घर में थी जब उसका इनके बेटे डेविड मैनन के साथ अफेयर चला। और स्टूडेंट्स ये एडम ब्रांड की माँ है। एब मैनन पेट्रार्क है मैनन फैमिली का, डेविड और एजरा का बाप और लेविनिया और ऑरेन का ग्रैंडफादर। डेविड मैनन एजरा का भाई है और एब का बेटा है। डेविड जो है वो मैरी ब्रेंटोम के साथ इसको मोहब्बत हो जाती है और स्टूडेंट्स ये एडम ब्रांड का बाप है। इसके अलावा कुछ माइनर करेक्टर्स हैं। एमोस एमिस है, ये सेथ का फ्रेंड है, सेथ जो कि इस फैमिली का बड़ा ट्रस्टवर्दी मुलाजम है। लुइसा एमिस है, एमोस की बीवी, और मिनी है जो लुइसा की कज़न है। स्टूडेंट्स एक्ट वन शुरू होता है। स्प्रिंग का सीज़न है, लेट आफ्टरनून का वक्त है और सेटिंग मैनन हाउस की है। घर का मालिक एजरा मैनन है जो कि ब्रिगेडियर जनरल है, जो वॉर से जल्द ही वापस आने वाला है। स्टूडेंट्स इस सिविल वॉर का टाइम है, सिविल वॉर जो 1861 से 65 तक का ये टाइम है, ठीक है, और वॉर एंड होने वाली है, एजरा मैनन घर वापस आने वाला है। आपको याद होगा स्टूडेंट्स, एगामेमनन भी वॉर ऑफ ट्राई ट्रोजन वार पर गया था।
और यहाँ पे एजरा मेनन सिविल वॉर पे गया हुआ है। तो मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि कहानी ओरेस्टिया ट्रायोलॉजी पे बेस करती है। तो यहाँ पे हम शुरू में ही देखते हैं कि कहानी की ओपनिंग वहाँ पे भी वैसी थी और यहाँ पे भी वैसी है। ये ये एक्ट जो है बिल्कुल ग्रीक प्ले की तरह स्टार्ट हो रहा है, जैसे कि ग्रीक प्ले में कोरस जो है वो प्रोलॉग देता था, यहाँ एजरा का एक सर्वेंट है सेथ बेकविथ, जो कुछ और लोगों के साथ मिलकर मेनन फैमिली के को ऑडियंस के सामने डिस्कस करते हैं ताकि ऑडियंस मेनन फैमिली के बारे में जान सके, मेनन फैमिली के मेंबर्स के बारे में जान सके। सेथ गार्डनर है मेनन फैमिली का। सेथ बहुत खुश है कि वॉर ख़त्म हो रही है और एजरा वापस आ रहा है। तो स्टूडेंट्स, सेथ से उसका फ्रेंड पूछता है, एमोस एमिस उससे पूछता है कि क्या मेनन फैमिली रिच है? तो सेथ उसे बताता है कि मेनन फैमिली बहुत रिच है और बहुत फेमस है और इनका जो फादर है एब मेनन, वो भी बहुत रिच था। एजरा एक well known well known general है और उसने लॉ की स्टडी भी की हुई है और जज के तौर भी काम तौर पे भी काम किया हुआ है। ठीक है, एजरा मैक्सिकन अमेरिकन वॉर में भी जा चुका है और यहाँ का मेयर भी रह रह चुका है और वो कहता है कि पूरे टाउन को फ़ख्र है एजरा मेनन पर। सेथ से लुइसा पूछती है, लुइसा जो कि उसकी फ्रेंड है, एमोस की कज़न है सॉरी, वो सेथ से पूछती है कि एजरा की वाइफ क्रिस्टीन के बारे में बात करें, क्या उसको कोई नहीं जानता? क्या उसके बारे में कोई बात नहीं करता? क्या उसकी कोई परवाह नहीं करता? वो एक डच और फ्रेंच नस्ल से ताल्लुक़ रखती है, मगर सेथ कहता है कि हमें उसके बारे में बात नहीं करनी चाहिए। फिर ये सब लोग किसी के आने की आवाज़ सुनते हैं। स्टूडेंट्स, क्रिस्टीन बाहर आती है। ये चालीस साल की औरत है, मगर लगती बहुत यंग है और बहुत खूबसूरत औरत है। और फिर स्टूडेंट्स, क्रिस्टीन जो है चली जाती है, गुजरती हुई वहाँ से चली जाती है और लवीनिया, जिसका निक नेम विनी है, वो बाहर आती है। लवीनिया स्टूडेंट्स क्रिस्टीन की बेटी है। लवीनिया से सेथ पूछता है कि वो इतनी देर से कहाँ थी? तो पहले तो लवीनिया झूठ बोलती है कि वो हेज़ल और पीटर के पास थी, जो कि उनके बचपन के फ्रेंड्स हैं। मगर वो फिर जब उसे सेथ कहता है कि वो झूठ बोल रही है, वो जानता है कि वो कहाँ थी, तो वो एडमिट कर लेती है कि वो न्यूयॉर्क गई हुई थी।
ठीक है स्टूडेंट्स, तो और अभी अभी वापस आई है। तो स्टूडेंट्स इसकी बात सुनकर सेथ कहता है कि मैं तुम्हें परेशान नहीं करना चाहता, मगर मैं तुम्हें वार्न करना चाहता हूँ कैप्टन एडम ब्रांट के बारे में। लेविनिया हैरान हो जाती है कि ये क्यों ऐसे बात कर रहा है, मगर इससे पहले कि सेथ कोई और बात करता, हेज़ल और पीटर वहाँ पे आ जाते हैं। स्टूडेंट्स हेज़ल और पीटर दोनों बहन भाई हैं, लेविनिया और ऑरिन के फ्रेंड्स हैं। हेज़ल लेविनिया को सॉरी हेज़ल ऑरिन को लाइक करती है और पीटर लेविनिया को लाइक करता है। तो ये दोनों वहाँ आ जाते हैं और सेथ फिर उससे कहता है कि हम बाद में बात करेंगे। स्टूडेंट्स आपको मैं बता चुकी हूँ कि पीटर लेविनिया को पसंद करता है, हेज़ल पीटर की सिस्टर है और वो ऑरिन को पसंद करती है और वो लेविनिया से पूछती है कि क्या उसने ऑरिन की कोई ख़बर सुनी है। स्टूडेंट्स ऑरिन भी वॉर पे गया हुआ है, ठीक है, तो वो उससे पूछती है कि क्या तुमने ऑरिन के बारे में कोई ख़बर सुनी है कि वो कहाँ है और कब आ रहा है। मगर लेविनिया कहती है कि उसे कोई ख़बर नहीं है ऑरिन की और हेज़ल वहाँ से चली जाती है। हेज़ल जाते हुए अपने भाई पीटर से कहती है कि जो वो हेज़ल से बात करना चाह रहा था वो कर ले। पीटर थोड़ा सा शर्मिंदा सा होकर वीनी से पूछता है कि क्या ऑरिन वाकई हेज़ल से मोहब्बत करता है। स्टूडेंट्स लेविनिया गुस्से में आ जाती है और कहती है कि उसे कुछ नहीं पता मोहब्बत के बारे में, वो मोहब्बत के नाम से नफ़रत करती है। पीटर उसकी इस रिस्पॉन्स पर हैरान हो जाता है और फिर उसे कहता है कि तुमने ही तो कहा था कि वॉर के एंड तक इंतज़ार करो, अब वॉर एंड होने जा रही है तो तुम्हारा ये रिस्पॉन्स क्यों है। लेविनिया एक गहरा सांस लेती है और कहती है she can not marry anyone and want to stay at home with his with her father. ठीक है स्टूडेंट्स इसकी इस स्टेटमेंट में हमें इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स नज़र आता है कि वो कहती है कि मैं कभी शादी ही नहीं करना चाहती और हमेशा अपने बाप के साथ जो है वो घर में रहना चाहती हूँ। फिर वो उसे कहती है कि मैं तो तुम्हें भाइयों की तरह प्यार करती हूँ, मगर स्टूडेंट्स पीटर कहता है कि वो होपफुल है और वो उसका इंतज़ार करेगा। फिर वो ये पूछता है कि ये मिस्टीरियस कैप्टन एडम ब्रांट कौन है। लेविनिया कहती है he is no one and I hate sight of him, कि वो कोई नहीं है और मुझे उसकी साइट से भी। फिर स्टूडेंट्स थोड़ी देर बाद क्रिस्टीन वहाँ आ जाती है और इसके हाथ में फ्लावर्स पकड़े हुए हैं। पीटर चला जाता है। पीटर के जाने बा, के बाद लेविनिया ख़ुद को कमरे में बंद कर लेती है क्रिस्टीन पूछती है कि उसने खुद को क्यों कमरे में बंद कर लिया है? तो वो कहती है कि मेरे सर में दर्द है और मुझे किसी बात पे गौर फ़िक्र करना है। मैंने इसलिए खुद को अकेला बंद कर लिया है। क्रिस्टीन पूछती है कि किन बातों पे गौर करना चाहती हो? तो विनी बहुत अजीब नज़रों से उसे देखती है और पूछती है कि कैसे हैं आपके ग्रैंडफादर? क्योंकि आपने कहा था कि आप न्यूयॉर्क उनकी खैरियत दरियाफ़्त करने जा रही हैं। अब वो कैसे हैं? क्रिस्टीन उसकी आँखों में देखने से अवॉइड करती है और कहती है कि वो ठीक है। फिर क्रिस्टीन कहती है, वो खुद ही एडमिट कर लेती है कि वो कैप्टन ब्रांड के पास गई थी और उसने कहा है कि वो मैनन हाउस में स्टे करेगा। फिर स्टूडेंट्स लेविनिया को गुस्सा आता है और वो धमकी देने वाले अंदाज में कहती है, मेरा बाप जल्द ही घर आने वाला है। क्रिस्टीन उसे अपना लहजा दुरुस्त करने को कहती है, मगर लेविनिया उसे कहती है कि वो जल्द उससे क्लियर बात करेगी। क्रिस्टीन उसकी तरफ़ गुस्से से देखती है, मगर अंदर चली जाती है। फिर स्टूडेंट्स सेथ वहाँ आता है। लेविनिया फिर सेथ से बात करती है और उससे पूछती है कि वो कैप्टन ब्रांड के बारे में क्या जानता है। तो स्टूडेंट्स कैप्टन ब्रांड के बारे में वो क्या जानता है? तो वो पूछता है कि सेथ लेविनिया से पूछता है कि तुम्हें ब्रांड की जो शक्ल है वो किसके जैसी लगती है? तुम्हें ब्रांड की रिजेम्बलेंस किससे लगती है? लेविनिया थोड़ा सोचती है और कहती है कि वो मेरे फादर जैसा दिखता है। सेथ उससे डेविड मैनन की कहानी सुनाता है, जो एब का भाई था। एब जो, सॉरी, एब का बेटा था, एब जो कि लेविनिया का दादा था। डेविड को एक नर्स मैरी ब्रंटॉम से मोहब्बत हो गई थी और जब वो प्रेग्नेंट हो गई तो एब मैनन ने उनको घर से निकाल दिया था। ब्रेंट बिल्कुल उसी उम्र का है जिस उम्र का उसका बच्चा होना था। नाम भी उससे मिलता जुलता है। वो ब्रेंट को आते देखते हैं और सेथ हैरान होता है। इवन वो चलता भी डेविड की तरह है। सेथ चला जाता है और ब्रेंट लेविनिया के सामने आकर खड़ा हो जाता है। लेविनिया नोट करती है कि उसका चेहरा बिल्कुल मैनन्स के जैसा है। जैसे मैनन फैमिली के लोगों का मास्क लाइक चेहरा है, वैसा ही उसका भी है।
और स्टूडेंट्स जब वो उससे खुश दिली से बात करता है तो लेविनिया का बिहेवियर बहुत अजीब होता है। वो उसे अपने बाप की जल्द वापसी के बारे में बताती है, मगर वो इस टॉपिक पे बात नहीं करना चाहता। वो जवाब में उसकी तारीफ़ें शुरू करता है और कहता है वो बिल्कुल अपनी माँ की तरह खूबसूरत है। वो कहता है जैसे बाल उसके हैं उसके जैसे बाल आज तक सिर्फ एक और औरत के उसने देखे हैं, वो उसकी अपनी माँ है। लेविनिया प्रोटेस्ट करती है कि वो अपने बाप जैसी है, माँ जैसी नहीं है। ब्रांट उसके इस सलूक पर हैरान हो जाता है और उसे कहता है याद करो एक मूनलाइट पे जब हम वॉक कर रहे थे, तो वो कहती है कि मुझे ये याद आ रहा है कि उस वक्त तुमने एक नेकेड नेटिव औरत को देखकर उसकी तारीफ़ की थी। वो असल में उसे ये शो करवाना चाहती है कि वो एक वुमेनाइज़र है। और लेविनिया उसे गुस्से में लायर कहती है और एक जुमला बोलती है, कैनक नर्स गर्ल। स्टूडेंट्स, ब्रांट को गुस्सा आता है जब वो ये जुमला सुनता है कैनक नर्स गर्ल, तो उसको पता चलता है कि वो उसकी माँ पे तंज कर रही है। ब्रांट को गुस्सा आता है और वो कहता है वो उसकी तौहीन नहीं कर सकती। लेविनिया हैरान है कि क्या उस उसने सेथ से जो सुना था वो ठीक था। ब्रांट लेविनिया को फिर बता देता है कि हाँ वो एक कैनक नर्स का बेटा है और उसे फ़ख्र है अपने माँ के ब्लड पर, मगर उस कैनन सॉरी और मगर उस मैनन ब्लड पे फ़ख्र नहीं है जो उसकी रगों में दौड़ रहा है, बल्कि मैनन ब्लड उसके लिए डिस्गस्टिंग है। लेविनिया जाने के लिए मुड़ती है मगर वो उसे पकड़ लेता है और वो उसे कहता है कि तुम बुज़दिल हो। और सच्चाई का सामना नहीं कर सकती। उसने लेविनिया को बताया कि एब मैनन भी मैरी को लाइक करते थे और ये उनका बदला था कि उन्होंने अपने बेटे डेविड को घर से निकाल दिया और बिजनेस से भी। उसने लेविनिया को बताया कि डेविड अपने बाप की इस हरकत की वजह से गरीब और शराबी हो गया था और मेरी माँ को मारा करता था, यहाँ तक कि मुझे इंटरफेयर करना पड़ता था। फिर उसने उसे बताया कि डेविड ने एक दिन ख़ुद को गोदाम में हैंग कर लिया था और लवीनिया ये बात सुनकर खौफजदा हो जाती है, मगर ब्रांट उसे बताता है कि किस तरह उसकी माँ ने उसे स्कूल भेजने के लिए मेहनत की। फिर वो शिप पर रवाना हो गया, मगर जब वो वापस आया तो उसने अपनी माँ को मरते हुए पाया। उसकी माँ ने बहुत बुरे हालात में एज़रा से खर्च कुछ कर्ज़ा मांगा, मगर उसने उसे रिस्पॉन्स नहीं किया और उसकी माँ उसकी बाहों में मर गई। ब्रांट कहता है कि एज़रा उसकी माँ का कातिल है। लेविनिया अपने बाप को डिफेंड करती है, मगर ब्रांट कहता है कि वो अपनी माँ का बदला लेगा।
स्टूडेंट्स, दूसरा एक्ट शुरू होता है। दूसरा एक्ट एजरा मेनन के स्टडी रूम में है। ये एक बहुत बड़ा और सादा कमरा है और दीवार पर George Washington, Alexander Hamilton, John Marshall की जो है वो तस्वीरें लटक रही हैं। ठीक है, वहाँ उसके बाप की तस्वीर भी लटक रही है, एजरा की तस्वीर भी लटक रही है और लवीनिया अपने बाप की तस्वीर को देख रही है और उसे बड़ा दुख हो रहा है उनको देखकर, क्योंकि अब उसे एडम ब्रांट और अपनी माँ के अफेयर के बारे में पता लग चुका है। एजरा टॉल और हैंडसम लगता है और इसके चेहरे पे वही मास्क लाइक एक्सप्रेशंस हैं जो मेनन फैमिली की खासियत है। ब्रांट उससे काफ़ी मिलता जुलता नज़र आता है। तो स्टूडेंट्स, क्रिस्टीन अंदर दाखिल होती है, वो नाराज़ है और पूछती है कि लेविनिया ने उसे क्यों डिस्टर्ब किया और इस पुरसरार कमरे में क्यों बुलाया। लेविनिया उसे कहती है कि उसके बाप का कमरा है। फिर उसे बताती है कि वो हेज़ल और पीटर के पास नहीं गई थी बल्कि न्यूयॉर्क गई थी, क्योंकि उसे शक था कि क्रिस्टीन अपने दादा से मिलने नहीं बल्कि ब्रांड से मिलने जा रही है। क्रिस्टीन झूठ बोलने की कोशिश करती है, मगर लेविनिया सख्ती से कहती है कि उसने उन दोनों को मोहब्बत का इजहार करते हुए देखा है। क्रिस्टीन आखिरकार इतराफ़ करती है कि वो ब्रांड ब्रांड से मोहब्बत करती है और एजरा से उसका ताल्लुक नथिंग है। लेविनिया इस बात पर हैरान हो जाती है और हैरत से पूछती है कि क्या वो वो हमेशा से उसके बाप से नफ़रत करती है। मगर क्रिस्टीन कहती है कि शादी से पहले वो उसे उससे नफ़रत नहीं थी, मगर शादी के बाद वो उससे नफ़रत करने लगी। लेविनिया कहती है कि वो नहीं जानती थी कि वो नफ़रत की पैदावार है, मगर क्रिस्टीन कहती है कि उसने लेविनिया से मोहब्बत करने की कोशिश की, मगर वो सिर्फ उसे अपने वेडिंग नाइट और हनीमून के तौर पर ही देख सकी। और लेविनिया सॉरी क्रिस्टीन ये भी एडमिट करती है कि उसे ऑरेन से मोहब्बत है, क्योंकि ऑरेन बिल्कुल इसके जैसा है, क्योंकि जब ऑरेन पैदा हुआ था तो एजरा मैक्सिको चला गया था और ऑरेन को उसने खुद पाला और बिल्कुल उसके जो मैनर्स हैं और सब कुछ जो बिल्कुल माँ जैसा है, तो उसने अपने तरीके से उसको पाला था, इस वजह से ऑरेन बिल्कुल इसके अपने जैसा है। ठीक है, इस वजह से उसे ऑरेन से मोहब्बत है, जबकि लेविनिया अपने बाप से ज़्यादा क्लोज़ रही है और लेविनिया में जो ट्रेट्स हैं, पर्सनैलिटी ट्रेट्स हैं, वो भी बाप जैसे हैं। क्रिस्टीन कहती है कि उसे इस बात पर गुस्सा है कि लवीनिया ने अपने भाई ऑरेन को जंग पर भेजा। लवीनिया सख्ती से कहती है कि ऑरेन की ड्यूटी थी जैसे एजरा की ड्यूटी।
तो क्रिस्टीन कहती है कि उसने अच्छा नहीं किया ऑरिन को जंग पर भेज के। फिर वो क्रिस्टीन एडमिट कर लेती है कि उसको ब्रांड से मोहब्बत है और जो मोहब्बत वो चाहती थी उसे वो ब्रांड ने दी है, मगर लेविनिया कहती है कि वो सिर्फ बदला लेना चाहता है क्योंकि वो नर्स मैरी का बेटा है। लेविनिया ये सोच रही है कि शायद उसकी माँ को सारा एडम ब्रांड की असलियत नहीं पता, लेकिन लेविनिया हैरान रह जाती है जब उसे ये पता चलता है कि उसकी माँ ये सारी कहानी जानती है। लेविनिया उसे कहती है कि ब्रांड से ताल्लुक़ ख़त्म कर दे और एज़रा के साथ मुखलिस हो जाए। क्रिस्टीन तंजिया हंसी हंसती है और उसे कहती है कि वो एडम ब्रांड को शायद ख़ुद चाहती है और वो ये भी कहती है, you want to become the wife of your father and the mother of Orin, you have always schemed to steal my place. उसे कहती है कि तुम तुम अपने बाप की बीवी बनना चाहती हो और अपने और ऑरिन की माँ बनना चाहती हो और तुमने हमेशा मेरी जगह चुराने की कोशिश की है। स्टूडेंट्स, इस, इसकी क्रिस्टीन की स्टेटमेंट से भी हमें लेविनिया के कैरेक्टर में electra कॉम्प्लेक्स नज़र आता है। लेविनिया गुस्से में कहती है कि वो ब्रांड को छोड़ दे वरना वो फादर को बता देगी और वो ब्रांड को ब्लैक लिस्ट कर देंगे और वो अपनी कंपनी की कमांड खोल दे खो देगा, क्योंकि स्टूडेंट्स वो एक शिप का कैप्टन है। तो एज़रा के एक जो पास अथॉरिटी है वो इतनी है कि वो उसको शिप की कमांड उसे ले सकता है, तो इसलिए वो उसको थ्रेट करती है क्रिस्टीन को कि वो अपनी कमांड खो देगा और कभी दूसरी कमांड हासिल नहीं कर सकेगा। क्रिस्टीन खौफजदा हो जाती है और कहती है आज रात वो ब्रांड को कह देगी कि अब बस सब ख़त्म कर दो। वो अपनी बेटी पर इल्ज़ाम लगाती है कि उसने ब्रांड को अपने साथ फ्लर्ट करने पर इंसिस्ट किया, मगर लेविनिया कहती है कि वो उसे हमेशा एक झूठे आदमी के तौर पर देखती है। लेविनिया बता देती है कि वो ऑलरेडी अपने बाप और भाई को ऑरेन अपने भाई ऑरेन को ब्रांड के मुतलिक लिख चुकी है। लेविनिया चली जाती है और क्रिस्टीन वहाँ खड़ी है। उसका चेहरा जो है वो बिल्कुल एक इवल मास्क की जैसा लग रहा है और ब्रांड वहाँ आता है और क्रिस्टीन उसे सब बताती है। ब्रांड वहाँ बैठ जाता है और सोचता है कि कैसे क्रिस्टीन से उसे पहले नफ़रत थी और अब वो उससे कितना प्यार करता है। क्रिस्टीन कहती है कि वो इसे कि वो बहुत अरसे तक एज़रा से डरती रही है, मगर अब वो अपनी गलती पर अफसोस करती है और कहती है कि वो चाहती है एज़रा मर जाए ब्रांट कहता है कि वो एजरा को बताएगा कि क्रिस्टीन उसके साथ नहीं रहना चाहती, मगर क्रिस्टीन कहती है कि इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, एजरा उसे डिवोर्स नहीं देगा। वो कहती है कि उसकी कितनी ख्वाहिश थी कि एजरा जंग में मारा जाता और वो और एडम एक साथ हो रह सकते, क्रिस्टीन और एडम एक एक हो सकते। क्रिस्टीन एडम ब्रांट की तरफ़ देखती है और उससे पूछती है कि क्या उसे पता है एजरा हार्ट पेशेंट है और दवाइयाँ इस्तेमाल करता है। ब्रांट कहता है कि वो जानता है। फिर क्रिस्टीन उसे एक पर्ची पर एक ड्रग लिख कर देती है और कहती है ड्रगिस्ट से लेकर आए और वो ये एजरा को दे देगी। हर कोई जानता है कि वो बीमार है, किसी को शक नहीं होगा। पहले ब्रांट इसे बुज़दिलाना, ऐसे बुज़दिलाना कत्ल पर इनकार करता है, मगर क्रिस्टीन इसे मैरी यानी कि उसकी माँ की डेथ याद दिलवाती है। ब्रांट कहता है कि वो इस जहर ज़रूर लेकर आएगा। स्टूडेंट्स, एक्ट थ्री शुरू होता है। शाम का वक्त है, मैनन हाउस क्लोज्ड और ग्लूमी है। दूर से सेथ के गाने की आवाज़ आ रही है। लेविनिया सेथ से मिलती है और उससे पूछती है मैरी कैसी थी। सेथ बताता है कि वो ज़िंदगी से भरपूर थी, हर वक्त हंसती गाती रहती थी। वो कहता है कि इवन एजरा जब लड़का था तो वो भी उसके लिए पागल था। जब तक उसे ये पता था कि वो डेविड, जब तक उसे ये पता नहीं था कि वो डेविड की मिस्ट्रेस है, यानी कि डेविड उससे प्यार करता है, तब तक वो ख़ुद भी मैरी के लिए पागल था। लेविनिया को ये सब कुछ बहुत अजीब लगता है। उसी वक्त क्रिस्टीन बाहर आती है और लेविनिया को टीज़ करती है कि प्यूरिटन मेडन्स को स्प्रिंग में ज़्यादा बाहर नहीं निकलना चाहिए। फिर कहती है कि उसे पीटर पर फोकस करना चाहिए। लेविनिया अपनी माँ पर इल्ज़ाम लगाती है कि वो कोई साजिश कर रही है। क्रिस्टीन लेविनिया का मजाक उड़ाती है और कहती है कि वो एजरा की वापसी का इस शाम ऐसे इंतज़ार कर रही है जैसे वो इसका बॉयफ्रेंड हो। लेविनिया उसे याद दिलाती है कि उसने ब्रांड से ताल्लुक़ ख़त्म करने का वादा किया था। ठीक है स्टूडेंट्स, क्रिस्टीन कहती है कि उसे ये बात नहीं भूली। तो लेविनिया कहती है कि क्या उसका अभी भी इरादा है ब्रांड के साथ ताल्लुक़ रखने का, मगर क्रिस्टीन झूठ बोलती है कि ऐसा नहीं है। लेविनिया अपनी माँ से कहती है कि इसका मतलब है वो ब्रांड से भी प्यार नहीं करती, क्योंकि वो उदास नहीं है उसे छोड़ देने पर। ये इस बात का सबूत है कि वो एक कोल्ड और अनफीलिंग औरत है।
और वो इनसिंसियर औरत है। क्रिस्टीन कहती है कि वो उदास होकर लवीनिया को खुश होने का मौका नहीं दे सकती। वो ये भी पूछती है कि एज़रा की होम कमिंग कब तक एक्सपेक्टेड है। लवीनिया इस बारे में श्योर नहीं है, मगर अचानक वो किसी के कदमों की आवाज़ सुनती है और स्टूडेंट्स यकीनन कदमों की आवाज़ एज़रा मेनन की है। एज़रा मेनन वापस आ चुका है। लवीनिया खुशी से रोने लगती है। एज़रा उसे रोने से मना करता है और उसे प्यार करता है और वो ऑरिन के बारे में बताता है कि ऑरिन वार में ज़ख्मी हो गया था और शॉक की वजह से उसे ब्रेन फीवर भी हो गया था, मगर वो ज़िंदा है और वो अब छोटे बच्चों की तरह हर वक्त माँ को पुकारता रहता है। स्टूडेंट्स, क्रिस्टीन इस चीज़ पे बहुत ज़्यादा गुस्सा होती है और बहुत दुखी है कि उसको, उसका बेटा उससे दूर है और वो वॉर में ज़ख्मी हो गया है। लवीनिया अपने बाप से पूछती है कि अब उनका हार्ट प्रॉब्लम कैसा है, उनके हार्ट में पेन तो नहीं होती? वो बताता है कि अब वो ठीक है। एज़रा बताता है कि वो सिर्फ कुछ दिन के लिए आया है, उसे वापस जाना है और अपनी ब्रिगेड को डिसबैंड करना है क्योंकि वॉर इज़ ओवर, जंग ख़त्म हो चुकी है, इसलिए अपनी ब्रिगेड को उसे डिसबैंड करने के लिए वापस जाना है। वो क्रिस्टीन को भी कहता है कि वो हमेशा से ज़्यादा खूबसूरत लग रही है, क्रिस्टीन को भी कॉम्प्लीमेंट देता है। तो क्रिस्टीन कहती है कि अब एज़रा को आराम करना चाहिए, मगर लेविनिया अपने बाप से ब्रांड के बारे में बात करना चाहती है। वो पूछती है कि क्या आप एडम ब्रांड को जानते हैं, मगर एज़रा इनकार करता है। क्रिस्टीन मुस्कुराते हुए कहती है कि वो लेविनिया का बॉयफ्रेंड है, मगर लेविनिया कहती है माँ उसके साथ फ्लर्ट करती है। एज़रा मेनन इनकी इन बातों पर नाराज़ हो जाता है और कहता है कि वो मज़ीद इस बारे में कुछ नहीं सुनना चाहता। लेविनिया अपने बाप को किस करती है और कहती है कि वो दुनिया का वाहिद शख्स है जिससे वो हमेशा प्यार करेगी। एज़रा भी उसे प्यार करता है और भेज देता है। क्रिस्टीन की तरफ देखता है और क्रिस्टीन उसे बताती है कि ब्रांट उसे उसके दादा के घर में मिला था और वो विनी को पसंद करता है। मैनन का मूड ठीक हो जाता है और वो उसे बताता है कि उसने क्रिस्टीन को कितना मिस किया, ख़ास तौर पर उसके स्ट्रेंज ब्यूटीफुल हेयर को, उसके स्ट्रेंज ब्यूटीफुल बालों को उसने बहुत मिस किया। वो क्रिस्टीन से कहता है कि अब वो सिर्फ चाहता है कि वो एक दूसरे से प्यार करें और खुश रहें। वो कहता है कि वो पहले इमोशनली शट डाउन आदमी था, मगर वॉर ने इसे बदल दिया है। उसने इतनी लाशें देखी हैं, इतना ब्लड शेड देखा है कि उसे अब ज़िंदगी से मोहब्बत हो गई है। वो भरपूर ज़िंदगी गुजारना चाहता है। वो कहता है कि वो छुट्टियां लेकर किसी आइलैंड पे जाएंगे और अच्छा वक्त गुजारेंगे, मगर क्रिस्टीन इंटरेस्टेड नहीं है उसकी बातों में।
लेविनिया फिर से आके इंटरप्ट करती है और कहती है कि मुझे नींद नहीं आ रही, मगर क्रिस्टीन कहती है कि उसे नींद आ रही है और वो अपने बेडरूम में जा रहे हैं। लेविनिया इनकी विंडोज़ की तरफ घूरती है और सोचती है कि उसकी माँ ने उससे उसके बाप का प्यार चुरा लिया है। स्टूडेंट्स, वो चीख चीख कर एजरा का नाम पुकारती है और वो परेशानी से आकर पूछता है कि वो क्या चाहती है, मगर वो खामोश हो जाती है और कहती है वो गुड नाइट कहना भूल गई थी। एजरा उसे कहता है कि उसे भी सो जाना चाहिए और वो गुड नाइट बोलती है। स्टूडेंट्स, एक्ट फोर शुरू होता है। एजरा और क्रिस्टीन का बेडरूम है। एजरा सो रहा है। क्रिस्टीन खामोशी से बेड से निकल कर आती है। एजरा भी जाग जाता है और उसे आवाज़ देता है और वो घबरा जाती है। एजरा कहता है कि क्या उसकी आवाज़ इतनी बुरी है कि उसका रिएक्ट वो उसको सुनकर ऐसा रिएक्ट कर रही है। वो कहता है कि वो बात करना चाहता है उससे। वो कहता है कि उसे अजीब सा फील हो रहा है, जैसे ये उसका घर नहीं है, जैसे वो उसकी बीवी नहीं है, जैसे वो किसी और का इंतज़ार कर रही है। क्रिस्टीन कहती है कि ये शक वाली बातें बंद करे। वो कहती है कि वो उसे ऐसे ट्रीट करता है जैसे वो उसकी प्रॉपर्टी हो। एजरा कहता है कि वो चाहता है क्रिस्टीन उसे ट्रूली प्यार करे, मगर उसे लगता है कि क्रिस्टीन नहीं करती है। क्रिस्टीन उसे कहती है कि वो बहुत अरसे से उससे नफ़रत करती है। वो ब्रांड के मामले में भी फट पड़ती है और सच बता देती है कि वो उसका लवर और मैरी का बेटा है। एजरा गुस्से से पागल हो जाता है और क्रिस्टीन की तरफ बढ़ता है। स्टूडेंट्स, उसके दिल में दर्द शुरू हो जाता है और वो क्रिस्टीन को मेडिसिन के लिए रिक्वेस्ट करता है। क्रिस्टीन भागती हुई वो पॉइजन लेकर आती है जो ब्रांड लेकर आया था, ठीक है, और वो एजरा वो पॉइजन खा लेता है और उसे एहसास होता है कि ये उसकी मेडिसिन नहीं है, मगर बहुत देर हो चुकी है। वो चीख चीख कर विनी को बुलाता है और क्रिस्टीन पॉइजन वाला बॉक्स छुपा देती है। लेविनिया आती है, विनी बहुत घबराई हुई है और एजरा मरते हुए क्रिस्टीन की तरफ इशारा करता है और कहता है she is guilty not medicine. सिर्फ ये दो बातें वो करता है और मर जाता है। वो कहता है she is guilty not medicine.
लेविनिया खौफजदा है। क्रिस्टीन उसे बताती है कि उसने एजरा को अपने और ब्रांड के रिलेशन के बारे में बता दिया था, जिसकी वजह से उसके दिल में दर्द हुआ। लेविनिया चीखती है कि तुमने उसका मर्डर किया है। उसके आखिरी लफ्ज़ों का क्या मतलब है? क्रिस्टीन का चेहरा जर्द हो जाता है और वो गिर जाती है। पॉइजन बॉक्स उसके बेड से बाहर गिरता है। लेविनिया माँ की नब्ज़ चेक करती है और देखती है कि वो ज़िंदा है और वो कहती है कि वो उसे ज़रूर सज़ा देगी। स्टूडेंट्स, फिर वो जब पॉइजन बॉक्स देखती है तो खौफजदा हो जाती है। वो अपने बाप पर झुकती है और सिसकियाँ लेने लगती है। स्टूडेंट्स, ये थी होम कमिंग की समरी। नेक्स्ट जो लेक्चर है उसमें हम द हंटेड की समरी करेंगे। तो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए अल्लाह हाफिज़।